हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का All About Life में। इस वीडियो में हम कंपैरिजन करने वाले हैं मार्केट के दो पॉपुलर आयुर्वेदिक एंटीसेप्टिक क्रीम का। पहला है boroplus antiseptic ayurvedic cream, दूसरा है boroline antiseptic ayurvedic cream. ये दोनों इस तरह के दस रुपये के छोटे ट्रायल पैक में आते हैं। ये दोनों आपको डिफरेंट साइजेस में मिल जाएंगे। इनके प्राइस में ज़्यादा अंतर नहीं है। boroplus बनाया गया है दस हर्ब से, जैसे तुलसी, चंदन, एलोवेरा, नीम, हरिद्रा, केसर। इसमें पैराबिन नहीं है, पर zinc oxide, boric acid, talc है। boroline में है boric acid, zinc oxide, anhydrous lanolin. अब मैं इन दोनों का टेक्सचर अपने हाथ पर अप्लाई करके आपको दिखाती हूँ। टेक्सचर में ज़्यादा अंतर नहीं है, दोनों क्रीम बहुत ज़्यादा थिक हैं, काफ़ी हैवी हैं। अब मैं इन्हें ब्लेंड करके दिखाती हूँ। boroplus स्किन पर ज़्यादा स्मूथली ब्लेंड हो जाता है boroline के कंपैरेटिवली। दोनों का फ्रेगरेंस काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। मुझे boroplus का फ्रेगरेंस ज़्यादा अच्छा लगा। अब बारी आती है कंक्लूज़न की। ये दोनों क्रीम का इस्तेमाल आप कट्स पर, खरोच, मामूली घाव लगने पर और जलने पर कर सकते हैं। ये दोनों क्रीम सूखी और खुरदरी त्वचा को ठीक करते हैं। आप इन्हें ठंडी में अपने फटे होठों पर, फटी हुई एड़ियों पर भी लगा सकते हैं। आप देख सकते हैं ये दोनों ही क्रीम स्किन पर ऑयली से लगते हैं, स्टिकी से लगते हैं। ऑयली स्किन वाले इन्हें अपने चेहरे पर इस्तेमाल ना करें। ये दोनों हल्का सा वाइट कास्ट देते हैं कुछ स्किन टोन्स पर। मुझे इन दोनों क्रीम में उन्नीस बीस का ही फ़र्क लगा। मुझे boroplus क्रीम के रिजल्ट्स ज़्यादा अच्छे लगे। ये ज़्यादा इजीली स्किन में एब्जॉर्ब हो जाता है और इसमें दस हर्ब्स डाले गए हैं। आप इन दोनों क्रीम में से कौन सा ज़्यादा पसंद करते हैं मुझे कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइएगा। ये दोनों आपको मार्केट में इजीली मिल जाएंगे। इन दोनों का Purchase Link मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ऐसे और भी वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। Take care, bye bye.